तो हेलो गाइस, मैं हूँ रोहित राय और आज हम बात करने वाले हैं न्यू education policy के बारे में, जो कि कल अनाउंस किया गया है। तो किसी भी देश को डेवलप होने में सबसे बड़ा हाथ होता है उसके education सिस्टम का, और किसी भी देश के education सिस्टम या education policy में समय के हिसाब से समय समय पर बदलाव होना ही चाहिए, तभी आपका देश दुनिया के साथ कम्पीट कर पाएगा। और education policy में ये पहली बार बदलाव नहीं किया जा रहा है। इसके पहले education policy में बड़ा बदलाव 1986 में किया गया था, जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, और उन्नीस सौ बानवे में उसमें थोड़ा बदलाव किया गया। और 1986 से पहले 1968 में इंदिरा गांधी ने फर्स्ट education policy की शुरुआत की थी। तो अभी भी हम 1986 वाला education policy के हिसाब से education ले रहे हैं, जो कि चौंतीस साल पुरानी है। और चौंतीस साल में दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है और हम अभी भी वही चौंतीस साल पुराना education policy जो है फॉलो कर रहे हैं। इसलिए जब हमारे यहाँ कोई स्टूडेंट ग्रेजुएट होकर प्रैक्टिकल WORLD में आता है, तब उसे अपनी डिग्री का महत्व समझ में आता है कि वो बस एक पेपर कैरी कर रहा है जो उसे इंटरव्यू में दिखाना है। और फिर ग्रेजुएशन के बाद वो प्रैक्टिकल WORLD के ए बी सी डी सीखना स्टार्ट करता है। लेकिन दूसरे देशों में बच्चों को इस तरह से पढ़ाया जाता है कि उनके पास थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों नॉलेज होते हैं उनके ग्रेजुएशन कंप्लीट होने तक। तो इन्हीं सब कारणों के वजह से ये न्यू education policy लाया गया है। और ये कोई एक रात में रेडी किया हुआ प्लान नहीं है। 2014 के इलेक्शन के समय में बीजेपी के घोषणा पत्र में न्यू education policy शामिल था और 2015 में एक कमेटी बनाई गई जिसके हेड थे टी एस आर सुब्रमण्यम, और उन्हें बोला गया ड्राफ्ट रेडी करने के लिए, और उन्होंने जो ड्राफ्ट रेडी किया उसे कुछ कारणों के वजह से एक्सेप्ट नहीं किया गया। और 2016 में एक और कमेटी बनाई गई जिसके हेड थे के कस्तूरी रंजन, जो पहले इसरो के साइंटिस्ट थे 2003 तक और अभी चांसलर हैं राजस्थान और एनआईटी यूनिवर्सिटी के। 31 मई 2019 को के कस्तूरी रंजन द्वारा बनाया गया ड्राफ्ट सरकार के सामने पेश किया गया और उसके बाद 2 लाख से ज़्यादा सुझाव आए इस ड्राफ्ट के लिए। सारे सुझाव पर ध्यान देने के बाद न्यू education policy को सेंट्रल cabinet ने मंजूरी दे दी। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या है ये न्यू education policy. तो सबसे पहले एचआरडी मिनिस्ट्री यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम चेंज करके शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। मतलब रमेश पोखरियाल एचआरडी मंत्री से अब शिक्षा मंत्री हो गए हैं। तो अभी हमारे यहाँ टेन प्लस टू वाला सिस्टम ही फॉलो होता है, लेकिन उसे चेंज करके five plus three plus three plus four कर दिया गया है। तो ये five plus three plus three plus four क्या है वो पहले समझ लेते हैं। तो इसमें पहले पाँच साल हैं, उसे नाम दिया गया है फाउंडेशन स्टेज। इसमें बोला गया है कि स्टार्टिंग के तीन साल प्री स्कूल होगा बच्चों का, उसके बाद फर्स्ट स्टैंडर्ड और सेकेंड स्टैंडर्ड। तो ऐसे three plus one plus one ये हो गए पाँच साल। इस पाँच साल में बच्चों को उनकी मदर टंग में पढ़ाया जाएगा और इसके अलावा हिंदी और इंग्लिश अलग सब्जेक्ट होंगे। तो इन पाँच सालों में comprehending of alphabet, languages, number, counting, colour, shape, indoor outdoor play जैसी एक्टिविटी करवाई जाएगी। फिर आते हैं आगे के तीन साल पे, जिसे नाम दिया गया है प्रीपरेटरी स्टेज। ये है थर्ड स्टैंडर्ड, फोर्थ स्टैंडर्ड और फिफ्थ स्टैंडर्ड। इन तीन सालों में बच्चों में क्यूरियोसिटी डेवलप करना, लॉजिकल थिंकिंग and problem solving, team network and collaboration, play based and discovery based learning जैसी पढ़ाई करवाई जाएगी। और साथ ही साथ इनमें ethics, self identity, etiquette, behaviour and emotional development पे भी ध्यान दिया जाएगा। फिर आते हैं अगले तीन साल पे, जिसको नाम दिया गया है मिडिल स्टेज। यह है सिक्स, सेवेंथ और एट्थ स्टैंडर्ड। इन तीन सालों में बच्चों को साइंस में एक्सपेरिमेंट करना, mathematics, art, social science and humanity की education दी जाएगी और साथ ही साथ कंप्यूटर कोडिंग और ऐप डेवलपमेंट जैसे education दी जाएगी, जो कि आज के दिनों में चाइना में दी जाती है। फिर आते हैं अगले चार साल पे, जिसका नाम दिया गया है सेकेंडरी स्टेज। ये है ninth, tenth standard, eleventh standard और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड। इन चार सालों में बच्चों को मल्टी डिसिप्लिनरी स्टडी करवाई जाएगी, ग्रेटर क्रिटिकल थिंकिंग करवाया जाएगा, उन्हें फ्लेक्सिबल बनाया जाएगा और उन्हें इस स्टेज पे अपने इच्छा अनुसार सब्जेक्ट सेलेक्ट करने की आज़ादी होगी, क्योंकि यहाँ तक आते आते वो समझ जाएंगे कि उनको फ्यूचर में क्या करना है। तो ये है five plus three plus three plus four. तो यहाँ तक तो हो गई ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की पढ़ाई। देखिए, इसमें अच्छी बात यह है कि स्ट्रीम ख़त्म कर दिया गया है। आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा बच्चों को। अगर कोई HISTORY पढ़ रहा है तो वो मैथ्स भी पढ़ सकता है और मैथ वाला फिजिक्स भी पढ़ सकता है, फिजिक्स वाला पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ सकता है। तो अब स्ट्रीम वाला टेंशन ख़त्म हो गया है स्टूडेंट्स के लिए। अब ट्वेल्थ के बाद बहुत से बदलाव किए गए हैं। यहाँ पे आ जाता है मल्टीपल एंटर और multiple exit with credit transfer. जैसे पहले कोई स्टूडेंट इंजीनियरिंग कर रहा है और तीन साल कंप्लीट होने के बाद वो आगे पढ़ाई नहीं कर सका किसी कारणवश, तो उसे कुछ भी नहीं मिलता, लाइक उसका पूरा तीन साल जो है वो बर्बाद हो गया। लेकिन अब एक साल कंप्लीट होने के बाद उसे एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा, फिर दो साल कंप्लीट होने के बाद उसे डिप्लोमा मिल जाएगा और तीन और चार साल कंप्लीट होने के बाद उसे डिग्री मिल जाएगी। कुछ कोर्स तीन साल के होंगे और कुछ कोर्स चार साल के होंगे। तो जैसे ही तीन या चार साल कंप्लीट हो जाएगा उसे डिग्री मिल जाएगी। तो डिग्री मिलने के बाद वो डायरेक्ट एमए कर सकेगा और उसके बाद एमफिल करने की ज़रूरत नहीं होगी और डायरेक्ट पीएचडी कर सकेगा। और स्टूडेंट्स जो भी पढ़ाई कर रहे हैं उसका एक क्रेडिट जनरेट होगा, जो कि एक वर्चुअल एकेडमिक बैंक में मेंशन होगा। फिर जैसे वो स्टूडेंट कहीं गए इंटरव्यू के लिए, तो इंटरव्यू आपके ऑनलाइन एकेडमिक क्रेडिट देख के समझ जाएगा कि स्टूडेंट ने कितनी मेहनत और उसने किस किस सब्जेक्ट की पढ़ाई की है। और इसके अलावा प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए सेम सिलेबस होंगे और सेम रूल्स होंगे।
लाइक आप पंजाब में पढ़ो या यूपी में पढ़ो या महाराष्ट्र में, सबका सिलेबस सेम होगा। इसकी वजह से कोई भी स्टूडेंट किसी भी स्टेट में इजीली एडजस्ट हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम को और आसान बनाया जाएगा। जो आजकल जो बच्चों में जो हुआ हुआ है, जो बोर्ड एग्जाम को लेकर जो डर है, उसे दूर करने की कोशिश की जाएगी। रिपोर्ट कार्ड स्टूडेंट्स के लिए 360 असेसमेंट पे होगा, मतलब पढ़ाई के अलावा भी बाकी एक्टिविटीज़ पे ध्यान दिया जाएगा रिपोर्ट कार्ड बनाने में। और सबसे बड़ी बात, एक ही रेगुलेटरी बोर्ड होगी जो सबको कंट्रोल करेगी, वो होगी the higher education commission of India. उसके अलावा फ़ी फिक्सेशन होगा, लाइक जब अब तक जो स्कूल और कॉलेजेस मन चाहे फ़ीस चार्ज करते थे, अब वो ख़त्म हो जाएगा। जो फीस है वो फिक्स कर दिया जाएगा, इस लेवल तक जो है वो फीस ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप चार्ज नहीं कर सकते। टीचर्स के ट्रेनिंग और अपॉइंटमेंट को लेके भी प्लान है इस policy में। और जहां हम जीडीपी का 4.43% यूज़ करते थे education के लिए, उसे बढ़ा के 6% करने के लिए कहा गया है। तो गाइस, ऐसे बहुत से पॉइंट है इस न्यू education policy में। सुनने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है ये सब, लेकिन जहां देश में स्कूल की हालत इस तरह की हो, वहां इस तरह के प्लान पे बात करना थोड़ा सोचने पर विवश कर देता है। तो आज के लिए बस इतना ही, आपसे लेता हूँ विदा, धन्यवाद।